अगर आप एक Army के पर्सन हैं या फिर Security फोर्सेस के जवान हैं तो आज की वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज हम डिस्कस करने वाले हैं कैसे आपको अपनी Income Tax Return फाइल करनी है नए वाले पोर्टल पे जाकर के, किस तरीके से आपको अपना रिफंड क्लेम करना है, जो आपका टीडीएस है उसको क्लेम करना है, और कैसे आपको पूरी कंप्लीट ITR फाइल करनी है। आज हम डिटेल में समझने वाले हैं कैसे आपको अपनी रिटर्न, इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल करनी है नए वाले पोर्टल पर। सो विदाउट एनी फर्दर डू चलते हैं अपने सिस्टम पर और स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। सो, चलिए आ चुके हैं सिस्टम पे। अब आपको दिखाता हूं कैसे आपको अपनी Income Tax Return को फाइल करना होता है। सबसे पहले ध्यान दीजिए, आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। एक होता है Form नंबर 16 जो कि आपको चाहिए होता है, जिसके अंदर आपकी सारी डिटेल होती है सैलरी की, कैसे आपका जो सैलरी का ब्रेकअप होता है वो आपको Form नंबर 16 के अंदर मिलता है, और इसी के बेसिस पर आपको अपनी Income Tax Return फाइल करनी है। सो, यहाँ पर मैंने एक एक्सेल में फॉर्मेट जो है एक्सेल में बना लिया है। मेरे पास भी डॉक्यूमेंट आया था, वो पीडीएफ में ही था, लेकिन मैंने उसको पूरा कन्वर्ट कर दिया एक्सेल के अंदर। इसी टाइप का आपको डिटेल दिख रहा होगा। पार्ट बी के अंदर आपकी सैलरी की सारी डिटेल आती है और पार्ट ए में आपका जो है एम्प्लॉयर का 10 नंबर होता है और वहाँ पर नेम ऑफ एम्प्लॉयर होता है, तो वो वहाँ से आप कॉपी कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एक्सेल में सारी डिटेल्स लिख ली हैं। आपको बताऊँगा कैसे आपको अपने Form 16 के बेसिस पर अपनी Income Tax Return फाइल करनी होती है। सबसे पहले आप जाएंगे जो गवर्नमेंट का नया वाला पोर्टल है इनकम टैक्स के लिए। सो, नया वाला पोर्टल जो है वहाँ पे आपको जाना है income tax dot G O V dot in. ये हमारा नया पोर्टल है। मैं रिपीट करता हूँ, income tax dot G O V dot in. एक एक स्टेप को बिल्कुल ही ध्यान से समझिएगा। नया पोर्टल है, नया सिस्टम है, सो बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको लॉगिन करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम फाइल कर रहे हैं, पहली बार फाइल कर रहे हैं, तो आपको रजिस्टर करना है, अदरवाइज आपको लॉगिन करना है। और जो पासवर्ड और आईडी पासवर्ड पुराना वाला होता था वही आपका यहाँ पर चलेगा। आईडी हमारा पैन नंबर, पैन कार्ड पर जो आपका पैन नंबर होता है वो आपकी यूज़र आईडी होती है। पासवर्ड आपको ध्यान ही होगा क्या होगा, सो वही पासवर्ड आपका यहाँ रहेगा। दोबारा से आपको पासवर्ड बनाने की ज़रूरत कुछ भी नहीं है। आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना पैन नंबर डाल के लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे आप कंटिन्यू करोगे, यहाँ पे प्लीज़ कंफर्म ये सिक्योर एक्सेस मैसेज यहाँ पर टिक ज़रूर करना। उसके बाद अपना पासवर्ड आप डाल सकते हो। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हो तो आप फॉरगेट पासवर्ड करके अपना पासवर्ड रीसेट भी कर सकते हो। देन आपको यहाँ पर कंटिन्यू करना है और ये आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। नाउ इस डैशबोर्ड में आप अपनी प्रोफाइल अपडेट कर सकते हो या फिर आपके पास स्किप करने का ऑप्शन आएगा, आपको स्किप करना है। अभी हम प्रोफाइल अपडेट आपको मैं बाद में बता दूंगा किसी वीडियो में। अभी जरा अपनी रिटर्न फाइलिंग की तरफ ही चलते हैं। सो, देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले आपके डैशबोर्ड आपका ओपन हो जाएगा। ये आपका डैशबोर्ड है। यहाँ पे आपको फाइल रिटर्न का ऑप्शन सबसे पहले दिया हुआ है, तो यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। 31 मार्च 2021 एंडिंग की जो रिटर्न है देखिए वो आप फाइल कर सकते हो। असेसमेंट ईयर 21 एंड 22 की फाइल नाउ, ये आपका ऑप्शन आ रहा है। दूसरा ऑप्शन आपका कहाँ आता है, ई फाइलिंग।
यहाँ पे आप क्लिक करेंगे फाइल Income Tax Return और ये देखिए फाइल Income Tax Return, यहाँ से भी आप जा सकते हो, अपनी रिटर्न फाइल कर सकते हो। सो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाकर के e filing return, file income tax return पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हमसे पूछा जाता है select your assessment year. Now assessment year बहुत ही ध्यान से सेलेक्ट कीजिएगा, 21 एंड 22 असेसमेंट ईयर जो है वो आपको सेलेक्ट करना है for the financial year 20 and 21। सो ठीक है, हमारा करंट असेसमेंट ईयर कौन सा, यहाँ पर लिखा भी हुआ है करंट असेसमेंट ईयर। सो नए पोर्टल पे करंट असेसमेंट ईयर 21 एंड 22 आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंटिन्यू करना है। अभी ये डिसेबल होगा, आप जैसे ही कंटिन्यू करोगे फिर आपको सेलेक्ट करना है कौन सा मेथड आप चूज़ करना चाहते हो। सो आप ऑनलाइन मेथड चूज़ कीजिए एंड इसको प्रोसीड कीजिए। अब आपके पास दो ऑप्शन आएंगे। देखिए, अगर आपने पहले से कोई ड्राफ्ट सेव किया हुआ है तो वो यहाँ पर आएगा, और अगर आप दोबारा से फाइल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपका स्टार्ट न्यू फाइलिंग आएगा। अगर आपने कोई भी ड्राफ्ट सेव नहीं किया तो यहाँ पर आपका कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। सो मैं आपको स्टार्ट न्यू फाइलिंग बिल्कुल नए तरीके से, मतलब नई फाइलिंग करके दिखाऊंगा बिल्कुल कैसे आपको फाइल करना होता है। स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे जाना है, आपके पास तीन ऑप्शंस आ रहे हैं, individual, H U F and others. यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है एंड कंटिन्यू करना है। उसके बाद अब इस पॉइंट को बहुत ध्यान से देखिए, ITR 1 आपको सेलेक्ट करनी है। अगर आप Army, Military, Security फोर्सेस के पर्सनल हैं, आपको खाली सैलरी से इनकम आती है या फिर एक हाउस प्रॉपर्टी से इनकम आती है तो आप ITR 1 फाइल करेंगे। कौन सी? ITR 1 आप फाइल करेंगे। सो यहाँ पे आपको ITR 1 सेलेक्ट करनी है, प्रोसीड विद ITR 1 पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में लेट्स गेट स्टार्टेड आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेगा कि आप अपनी ITR क्यों फाइल करना चाहते हैं। सो हम आप अपने रिफंड क्लेम करना चाहते हैं या फिर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट को एक्सीड करी है इसलिए आप फाइल करना चाहते हैं। सो पहला पॉइंट हम सेलेक्ट करेंगे कि टैक्सेबल इनकम है वो more than basic exemption limit, और बेसिक एग्जम्पशन लिमिट हमारी क्या है, 2,50,000 हमारी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है। सो हम ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके अलावा जो नीचे के दो ऑप्शन है अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल है तो आप ये भी कर सकते हो, सेवन्थ प्रोविजो टू सेक्शन 139(1), यहाँ पर ऑप्शनल है। देखो आपको अगर डिपॉजिट अमाउंट अगर आपने करंट अकाउंट में 1 करोड़ से ज़्यादा डिपॉजिट कराया है, दूसरा 2 लाख से ज़्यादा का आपने फॉरेन ट्रैवल किया है, 1 लाख से ज़्यादा का आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है पिछले फाइनेंशियल ईयर का, तब आपको यहाँ पर टिक करना है। जो भी एप्लीकेबल है उस पर आप जो है सेलेक्ट कर लेंगे। आप मल्टीपल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आप ये, ये दोनों भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर खाली एक भी सेलेक्ट रहने दे सकते हैं। देखिए इसमें आप दोनों ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, तीनों ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपके ऊपर एप्लीकेबल है। वरना हमारे ऊपर तो सिंपली पहला वाला ऑप्शन एप्लीकेबल है। सबसे बेस्ट यही है कि आपकी जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज़्यादा आपकी टैक्सेबल इनकम हो रही है, इसको आप सेलेक्ट कीजिए एंड देन कंटिन्यू कर दीजिए।
नेक्स्ट हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी जो पोर्टल हमको दे रहा है कि we have prefilled data based on your return. हमने क्योंकि अपनी लास्ट ईयर भी अपनी ITR फाइल की थी, सो वहाँ से डेटा प्रीफिल्ड होकर के आएगा, तो इसको हम सिंपली ओके करेंगे। उसके बाद अब हमको सिंपली क्या करना है, one two three four five इन पांच फील्ड्स के अंदर अपनी डिटेल बन रही है और हमारा टोटल टैक्स कंप्यूट हो जाएगा, रिफंड बनता है रिफंड हमारा हो जाएगा और इस तरीके से सिंपल तरीके से फाइल हो जाएगा। अब एक एक पॉइंट को बिल्कुल ही ध्यान से देखना, स्किप मत करना वीडियो को। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो होती है वो ऑटोमेटिकली आएगी प्रीफिल्ड होकर के। कहाँ से, अभी हमने ओके किया था, जो हमारी लास्ट रिटर्न है वहाँ से प्रीफिल्ड होकर के आएगी। देखिए आपका नेम, पैन नंबर, बाकी डिटेल यहाँ पर मोबाइल एड्रेस वगैरह अपने आप आ रहा है। नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट, अब इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे आपको बहुत ही ध्यान से सेलेक्ट करना है। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आते हैं, आपकी जो फोर्स है, आपकी जो Security फोर्स है, इंडियन Army है या फिर कोई सेंट्रल फोर्स है, तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं आपके लिए जो एप्लीकेबल है, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट। अगर आप स्टेट के अंदर आते हैं तो आपको स्टेट गवर्नमेंट सेलेक्ट करना है। जैसे कि कुछ राज्यों की पुलिस, ज़्यादातर राज्यों की पुलिस वैसे हमारी स्टेट के अंदर ही कवर होती है, कुछ राज्यों को छोड़ के। दिल्ली की जो पुलिस होती है वो सेंट्रल के अंदर कवर होती है, बाकी सारी जो होती है वो स्टेट के अंदर आती है। सो, जो नॉर्मल जैसे यूपी और मुंबई महाराष्ट्र की पुलिस जो होती है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आती है। सो, अगर आप उसके पर्सनल हैं तो आपको स्टेट गवर्नमेंट सेलेक्ट करना है। अदरवाइज आप कोई Security फोर्स हो, Paramilitary फोर्स हो, Army, बीएसएफ वगैरह से हो, तो आपको सेंट्रल, वो सारी सेंट्रल के अंदर ही आती है। वो ऑब्वियसली आपको पता ही होगा कि आप किसके अंदर आते हो, सेंट्रल के अंदर या स्टेट के अंदर। सो अकॉर्डिंगली आप जो आपके लिए करेक्ट ऑप्शन है आप उसको सेलेक्ट कीजिए। सो, हमारे वाले केस में सेंट्रल गवर्नमेंट में सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद कौन से सेक्शन में आप फाइल कर रहे हैं इसको ज़रा ध्यान से समझिएगा। 139(1) जब आप ड्यू डेट से पहले फाइल कर रहे होते हैं तब आपको 139(1 के अंदर फाइल करनी है। ड्यू डेट क्या है, अभी जो इनकम टैक्स फाइलिंग की ड्यू डेट है हमारा असेसमेंट ईयर 21-22 की, वो थर्टी सितंबर कर दिए गवर्नमेंट ने, डेट थोड़ी सी बढ़ाई है, थर्टी सितंबर 2021 तक आप इस सेक्शन के लिए फाइल कर सकते हैं। सो, अच्छा, और ये हो सकता है इसको गवर्नमेंट और बढ़ा दे, तो अगर गवर्नमेंट बढ़ाती है तो वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ड्यू डेट आप डिस्क्रिप्शन में से चेक कर लीजिएगा कि ड्यू डेट क्या है ITR फाइलिंग की। दूसरा हमारा है, अगर आप ड्यू डेट के बाद फाइल करते हैं तो आपको वन थर्टी नाइन फोर सेलेक्ट करना है, और अगर आप रिवाइज रिटर्न कर रहे हैं, मतलब आपने पहले रिटर्न फाइल की थी लेकिन आप रिवाइज करना चाहते हैं, तब आपको ये सेलेक्ट करना है वन थर्टी नाइन फाइव। और one, one one nine two भी क्या होता है, मान लीजिए आपने रिटर्न फाइल ही नहीं करी, पिछले दो साल से पहले की रिटर्न फाइल करना चाहते हो, तब आपको डिपार्टमेंट से कंडोनेशन लेना होता है, डिपार्टमेंट आपको कंडोनेशन देता है, तब आपको ये सेलेक्ट करना होता है। इसके अलावा नीचे वाला जो पॉइंट है, तो बेसिकली हम अभी क्या कर रहे हैं, ड्यू डेट से पहले फाइल कर रहे हैं, इसीलिए हम इस वाले ऑप्शन को ही यहाँ पर सेलेक्ट रहने देते हैं। सेकंड हमारा आ रहा है फाइलिंग इन रिस्पॉन्स टू। तो अगर आप ये नोटिस होते हैं, बेसिकली डिपार्टमेंट ने अगर आपको नोटिस भेजा है उसके रिस्पॉन्स में आप अपनी रिटर्न फाइल कर रहे हैं, तब आपको इन सेक्शंस के अंदर नोटिस आते हैं डिपार्टमेंट के, तो आपको सेलेक्ट करना है कौन से सेक्शन में आपके ऊपर नोटिस जो आया है, तब आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। सो हमारे केस में ऐसा कुछ नहीं है, तो आप इसको डिसेबल ही रहने दीजिए।
और ये वाला जो ऑप्शन है ना, ये भी इससे कनेक्टेड है। सो अगर यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पर भी कुछ नहीं आएगा, इन दोनों को आप स्किप कर सकते हैं सिंपली। उसके बाद आती है बारी 115 BAC। इस पॉइंट को ज़रा बहुत ही ध्यान से समझिए। अगर आप नए टैक्स स्लैब के अंदर जाना चाहते हैं, नए tax slab, new tax regime क्या है, जहां पर आपके टैक्स रेट कम हो गए हैं और आपको डिडक्शंस आपकी डिसअलाउ हो गई हैं, यानी आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगी, 80C वगैरह की, LIC की, उन सब की डिडक्शंस नहीं मिलेंगी, और लेकिन आपके टैक्स के रेट कम हो जाएंगे। सो अगर आप उसमें जाना चाहते हैं तब आपको येस करना है, अदरवाइज आपको नो करना है। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान से सुन लो, अगर आप नए वाले में जाना भी चाहते हो तब आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा, Form 10IE, जिसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कैसे आपको वो फॉर्म फाइल करना होता है, तब आप यहाँ पर येस करके आप वो काम कर सकते हो। अदरवाइज वैसे नॉर्मली अगर आपको डिडक्शंस क्लेम करनी है तो आप यहाँ पर नो सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। सो जनरली क्या होता है, नो नए वाली स्कीम को आप नहीं करते क्योंकि आपके पास हो सकता है डिडक्शंस हो, LIC वगैरह कराते हो आप, या और भी काफ़ी डिडक्शंस हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम नो करेंगे। देन नीचे हम जाएंगे, यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट की डिटेल आएगी। नाउ बैंक अकाउंट ज़रूर ध्यान रखिए, आपका बैंक अकाउंट जो है वो प्री वैलिडेटेड होना चाहिए। प्री वैलिडेट कैसे होता है, आपको अपनी नेट बैंकिंग के अंदर जाना है, वहाँ से लॉगिन करना है इनकम टैक्स के अंदर, तब आपका बैंक अकाउंट प्री वैलिडेट हो जाएगा यहाँ, ठीक है, इतना से। और अगर मान लीजिए ये तो आपका पहले से जो अकाउंट था वो आपके पास कोई और अकाउंट है, एक चीज़ आप ध्यान से समझो, Income Tax Return के अंदर आपको अपने सारे अकाउंट्स को डिस्क्लोज करना है, जितने भी आपके अकाउंट्स हैं सारे अकाउंट्स को आपको डिस्क्लोज करना है यहाँ पर। सो हमारे इस केस में एक ही अकाउंट है, अगर आपका और अकाउंट है तो आप यहाँ से ऐड अनदर पे करके कर सकते हैं। यहाँ पे पेनल्टी भी लगती है, 10,000 की लग सकती है पेनल्टी अगर आप यहाँ पर अपने सारे अकाउंट्स को शो नहीं करते हैं। इसीलिए एक बार एडवाइस ज़रूर कर लें किसी प्रोफेशनल से रिटर्न फाइलिंग करते टाइम, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो कि आपको ध्यान रखनी पड़ती हैं रिटर्न फाइलिंग करते टाइम, ठीक है जी। तो ये सबसे पहला पॉइंट हमने अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाल दी है। उसके बाद हम इसको कंफर्म कर देंगे एंड कंफर्म करते ही देखिए हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर कंफर्म लिखा हुआ आ गया है। अब हमको ग्रॉस टोटल इनकम डालनी है, ये हमको Form 16 से डालनी है, ठीक है जी। सो चलिए इसके अंदर चलते हैं। यहाँ पे आपको अपनी सारी सैलरी की, हाउस प्रॉपर्टी की और अदर सोर्सेज की इनकम इसके अंदर डालनी होती है ग्रॉस टोटल इनकम के अंदर। यहाँ पर हमको अपना Form 16 की ज़रूरत पड़ती है। Form 16 के बेसिस पर आप यहाँ पर अपनी डिटेल्स डालेंगे। सो मैंने ये Form 16 यहाँ पर बनाया हुआ है, आपके पास भी इसी टाइप का कुछ Form 16 होगा, सो उसको रेफर कीजिएगा। चलिए सबसे पहले सैलरी की डिटेल डालनी है आपको। तीन चीज़ें आप डाल सकते हो। देखिए यहाँ पर एक सैलरी की डिटेल है, दूसरी हमारी हाउस प्रॉपर्टी की डिटेल है, तीसरी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। तो सैलरी की डिटेल हमको कहाँ से मिलेगी, फॉर्म नंबर 16 से हमको इसकी डिटेल मिल जाएगी। सो हमको करना क्या है, ये आपको एडिट बटन दिख रहा है, एडिट पे आपको क्लिक करना है एंड अब आपको जाना पड़ेगा कहाँ, Form 16 में। सो 17(1 के अकॉर्डिंग 8,15,000 हमारे पूरे साल की 17(1 की देखिए सैलरी एज पर 17(1 कितनी है, 815।
ट्रिपल ज़ीरो एंड उसके बाद में next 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 value of perquisite और profit in lieu of salary. So हमारे केस में दोनों ज़ीरो ज़ीरो है, सो हम यहाँ पर ज़ीरो एंड ज़ीरो डाल देते हैं। एंड उसके बाद में एग्जाम्प्ट अलाउंसेज, अब इसको भी बहुत ध्यान से समझिएगा। एक आपका एच आर ए है, हमारे में एच आर ए एग्जाम्प्ट है, एक आपका Washing Allowance जो कि आपको ड्रेस वगैरह की वॉशिंग के लिए मिलता है, क्लॉथिंग के लिए मिलता है, वो वाला अलाउंस भी यहाँ पर है। सो हम दोनों यहाँ पर डालेंगे। एच आर ए वाला आता है टेन थर्टीन ए, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, नीचे जाइए, टेन थर्टीन ए जो होता है, ten thirteen A allowance to meet expenditure incurred on house rent, इसको आप सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर आपको अमाउंट डालनी है, सो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड है। एक काम करते हैं, यहाँ पर नाइन्टी सिक्स थाउजेंड हम डाल देते हैं। अब हमको एक और ऐड करना है, तो आप ये ऐड अनदर दिख रहा है आपको, आपको एक और ऐड करना है यहाँ पर। और आपको अब क्या ऐड करना है, हमको ऐड करना है यहाँ पर Washing Allowance या क्लॉथिंग Allowance. ये कहाँ पर आते हैं, अब इसको भी बहुत ही बारीकी से समझिएगा। ये देखिए टेन फोर्टीन वन, यहाँ पर दो सेक्शन है, एक टेन फोर्टीन वन है, एक टेन फोर्टीन टू है। सो टेन फोर्टीन वन जो होता है इसके अंदर आपके वो वाले अलाउंसेस कवर होते हैं जो कि आपको ड्यूटी मेंटेन करने के लिए दिए जाते हैं। जैसे कि आपको ड्रेस अलाउंस दिया जाता है, Washing Allowance दिया जाता है, तो वो आपकी ऑफिशियल ड्यूटीज़ को, ड्यूटीज़ को पूरा करने के लिए दिया जाता है। सो prescribed allowance or benefit not in nature of perquisite specifically granted to meet expenses wholly, necessarily and exclusively and to the extent actually incurred in performance of the duty of office or employment. So वो वाला जो आपको अलाउंस है, आप ये टेन फोर्टीन वन सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर आपके जो Washing Allowance और ये वाले अलाउंस जो होते हैं वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। सो हमारा कितना है वन थ्री फाइव सिक्स जीरो, यहाँ पर one three five six zero five six zero हम डाल देते हैं। ओके, फिर नीचे आएंगे हम, नेट सैलरी हमारी आ गई फिफ्टीन थाउजेंड की, स्टैंडर्ड Deduction ये ऑटोमेटिकली है। फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी, असेसमेंट ईयर twenty and twenty one, assessment year twenty one and twenty two के लिए फिफ्टी थाउजेंड आपकी स्टैंडर्ड Deduction है, तो ये हम यहाँ पर ऑटोमेटिकली पोर्टल ने उसको पिक किया हुआ है। उसके बाद एंटरटेनमेंट अलाउंस हमारे में कुछ नहीं है और प्रोफेशनल टैक्स भी कुछ नहीं है। देखिए जीरो जीरो है, दोनों जीरो जीरो है। सो इसको आप जीरो जीरो करके यहाँ पे सिंपली सेव कर सकते हो। एक बार मैच कर लो, देखो हमारी chargeable under the head salary के अंदर कितनी आ रही है, six five five four four zero, six five five four four zero. इसको आप देन सेव कर दीजिए। सो सैलरी की इन्फॉर्मेशन डालने के बाद अब चलते हैं हाउस प्रॉपर्टी को थोड़ा सा समझते हैं। हाउस प्रॉपर्टी के अंदर आपको कैसे डिटेल डालनी होती है। So add details of breakup आप यहाँ पर करेंगे। हाउस प्रॉपर्टी में आपको ध्यान रखना है, आपके तीन ऑप्शंस आएंगे, सेल्फ ऑक्यूपाइड, लेट आउट या फिर डीम लेट आउट। यहाँ पर जो सबसे मेजर चीज़ एक सैलरीड एम्प्लॉय को या फिर एक Army person को ध्यान रखनी है कि अगर आपने कोई हाउस लिया है या फिर अपना होम बनवाया है या कंस्ट्रक्शन करवाई है या फिर आपने बाय किया है, उसके लिए आपने लोन लिया है, लोन, तो उस लोन की जो ईएमआई होती है उसका आपको बेनिफिट, ईएमआई का बेनिफिट नहीं मिलता, लोन पे जो आप इंटरेस्ट पे करते हैं उस इंटरेस्ट की Deduction आपको यहाँ पर मिलती है। ये चीज़ काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होती और वो उसको क्लेम नहीं करते हैं। सो अगर आपका होम लोन है उसकी आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो, उस इंटरेस्ट की आपको Deduction मिलेगी। एक लिमिट होती है, दो लाख तक के इंटरेस्ट की आपको यहाँ पर बेनिफिट मिलता है, उतनी Deduction आपको मिलती है। चाहे आपने सेल्फ ऑक्यूपाई कर रखा हो, सेल्फ ऑक्यूपाई मतलब आप खुद वहाँ पर रहते हैं, चाहे आपने उसको लेट आउट किया है मतलब किराए पे आपने दिया हुआ है, दोनों ही केस में आपको इंटरेस्ट की बेनिफिट मिलता है। सो अगर मान लेते हैं आपने सेल्फ ऑक्यूपाई यहाँ पर किया हुआ है, so interest paid on borrowed capital यहाँ पर आप दो लाख तक का ले सकते हैं, तो जितना भी है उतना आप मेंशन कर दीजिए, दो लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ऑब्वियसली दो लाख से कम होना चाहिए। अगर कुछ भी नहीं है तो आप इसको सिंपली छोड़ सकते हो, आपको हाउस प्रॉपर्टी में कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका इंटरेस्ट आता है तो इंटरेस्ट ज़रूर डालिएगा। इंटरेस्ट कैसे पता करें, आपका ईएमआई कैलेंडर होता है, ईएमआई शेड्यूल होता है जो कि आपको मिलता है जब आप लोन लेते हैं, वहाँ पर आपका लिखा होता है कि प्रिंसिपल कितना होगा और, और इंटरेस्ट कितना होगा और मंथ वाइज लिखा होता है। सो आप पूरे फाइनेंशियल ईयर का टोटल कर लीजिए कि पूरे फाइनेंशियल ईयर में कितना प्रिंसिपल पे किया, कितना आपने इंटरेस्ट पे किया, इंटरेस्ट की जो वैल्यू है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए, और दो लाख से ज़्यादा ना हो, दो लाख तक आप यहाँ पर क्लेम कर सकते हो। ठीक है, चाहे आपका सेल्फ ऑक्यूपाई है चाहे आपने वो लेट आउट किया हुआ है। इस तरीके से आप जो है इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल का बेनिफिट ले सकते हैं, उसकी Deduction क्लेम कर सकते हैं। इसको हम कैंसिल करेंगे, हमारे केस में नहीं है ये। नेक्स्ट लास्ट हमारा आता है income from other sources. Now other sources में ध्यान रखिए, आपको अपने सेविंग बैंक अकाउंट भी चेक करना है, उसमें आपको इंटरेस्ट मिलता है, सो वो इंटरेस्ट भी आपको यहाँ पर शो करना पड़ेगा। क्वार्टरली जो आपको इंटरेस्ट मिलता है वो आपको यहाँ पर अदर सोर्सेज में शो करना है। इसके अलावा मान लीजिए आपने कोई एफडी कराई है, उस एफडी के ऊपर आपको इंटरेस्ट मिलता है, वो भी आपको अदर सोर्सेज के अंदर शो करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप ऐड डिटेल करेंगे, ऐड डिटेल करके देखिए सब पे नो है, सो आपको चेक करना है interest on income tax refund, last year का आपका income tax refund आया होगा, उस पर इंटरेस्ट मिला है, तो वो भी आपको यहाँ पर येस करना है और अपनी इनकम में उसको इंक्लूड करना है। Do you have interest saving bank account है, तो ये मोस्टली ना सबके केस में होता ही है। देखो नाइन्टी परसेंट सेविंग बैंक अकाउंट तो सबके केस में सबके पास होता है, सो इंटरेस्ट आपको मिलता है। ये पता कैसे करें कितना है, आप एक काम करो, आप अपनी पासबुक देख लो या लास्ट ईयर की स्टेटमेंट देख लो, और क्वार्टरली जो है वो बैंक जो है आपको इंटरेस्ट देता है, सो उस क्वार्टरली बेसिस पर आप चेक कर लो, आपको चार इंटरेस्ट की एंट्री मिल जाएंगी, चारों का टोटल करके आप यहाँ पर शो कर सकते हो। हमारे केस में देखिए मैंने मेंशन किया हुआ है इंटरेस्ट के अंदर सिक्स फोर एट नाइन, सो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर येस कर देता हूँ और जो भी इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। ठीक है, इंटरेस्ट हमने यहाँ पर एंटर कर दिया। उसके अलावा कोई आपकी इनकम है तो वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो एंड सिंपली यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है। सो हम यहाँ पर कंटिन्यू कर देते हैं। इंटरेस्ट इनकम भी हमने यहाँ पर ऐड कर दी है। ध्यान रखिएगा आपको सारी इनकम डिस्क्लोज करनी होती है अपने ITR में, जो भी इनकम आपने अर्न करी है। सो ये जो सेविंग बैंक वाली जो आपका इंटरेस्ट होता है ये भी आपको शो करना होता है अपनी ITR के अंदर।
सो, हमने अपनी अदर सोर्सेज की इनकम भी डाल दी है। उसके बाद में आपको सिंपली देखिए आपकी ग्रॉस टोटल इनकम आ जाएगी। एग्जाम्प्ट इनकम अगर आपकी कोई है तो आप डाल सकते हो, एग्रीकल्चर वगैरह की इनकम है फाइव थाउजेंड तक, उसके अलावा कोई एग्जाम्प्ट इनकम है वो डाल सकते हो। एंड यहाँ पर आपको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद हमने अपनी ग्रॉस टोटल इनकम भी डाल दी है। देन हमको टोटल डिडक्शंस जो होती हैं वो यहाँ पर एंटर करनी होती हैं, ये भी आपको Form 16 के अंदर से मिल जाएंगी। सो आपका Form 16 के अंदर जो आपकी डिडक्शंस हैं वो आप यहाँ पर डालिए। Are you eligible to claim any deduction, donation आपने पे करी है, so no. Are you eligible to claim any donation paid for scientific research और रूरल डेवलपमेंट, तो यहाँ पर भी नो आएगा। आपने कुछ करा है वहाँ पर उस जगह पर पे तो आप यस कर सकते हो, अदरवाइज नो ही आएगा। Are you eligible to claim deduction under eighty double G, so अगर आप एच आर ए ले रहे हो तो एट्टी डबल जी नॉर्मली नहीं मिलता है, सो यहाँ पर आप नो करिए। नेक्स्ट हमारा है are you eligible to claim deduction in respect of payment made toward life insurance, P P F, fix deposit saving plan में आपने डाला है, इन सब चीज़ों में आपने डाला है तो आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल जाएगा। सो एटी सी की बेसिकली डिडक्शंस होती हैं, सो यहाँ पर हम येस करेंगे और आपको अमाउंट डालना है। अब ध्यान दीजिएगा एटी थाउजेंड जो है वो Form 16 के अंदर आ रही है, लेकिन एक ट्यूशन फीस भी थी हमारे केस में थर्टी थाउजेंड की, जो कि हमने क्लेम नहीं की थी, या फिर एटी सी की कोई और डिडक्शन है जो आपने भी क्लेम ना की हो या किसी और सेक्शन की डिडक्शन आपने क्लेम ना करी हो Form 16 के अंदर, तो वो भी आप अपनी ITR के अंदर क्लेम कर सकते हैं, ज़रूर ध्यान रखिएगा। सो हम थर्टी थाउजेंड वो और एटी थाउजेंड ये वन लाख टेन थाउजेंड यहाँ पर क्लेम करेंगे। थर्टी थाउजेंड की हमारी यहाँ पर ट्यूशन फीस हो गई, थर्टी थाउजेंड की ट्यूशन फीस और एटी थाउजेंड का हमारा एल आई सी वाला हो गया, तो टोटल हमारा वन लाख टेन थाउजेंड की डिडक्शन एटी सी के अंदर हो गई। सो हमने वन लाख टेन थाउजेंड यहाँ पर डाल दिया। नेक्स्ट है are you eligible to claim deduction under section eighty C C D two contribution to pension scheme of central government by employer. So वो भी आपके Form 16 में आ रहा होगा। देखिए सी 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 और सी सी डी में कुछ भी नहीं है, सो यहाँ पर हम नो करेंगे। यहाँ पर भी एटी डी, एटी डी की कोई डिडक्शन आपकी है तो आप यहाँ पर ये है तो यस करो, नहीं है तो नो कर दो। Form 16 को ज़रूर चेक कर लो, उसके अंदर आपकी वो आ रही है या नहीं आ रही है। एटी ई है या ये, हाँ, ये भी कुछ नहीं है। कोई और डिडक्शन आपको क्लेम करनी है सो वो आप यहाँ पर कर सकते हो। अब यहाँ पर हमने जो इंटरेस्ट दिखाया था सेविंग बैंक अकाउंट का, वो दस हज़ार तक उसकी डिडक्शन मिल जाती है एटी टी टी ए में। सो मैं सिंपली यहाँ पर येस करके नीचे जाऊँगा, एटी टी टी ए के अंदर इस पर टिक करूँगा। यहाँ पर जो इंटरेस्ट था, कितना इंटरेस्ट था, six four eight nine, six four eight nine, उसको मैं यहाँ पर क्लेम करूँगा। नीचे जाकर के बस यही एक डिडक्शन है, देन इसको मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर दूंगा। सो मेरी ये वाली डिटेल भी यहाँ पर सेव हो जाएगी। सो यहाँ पर मेरे को एक समरी दिखाई है, एटी सी में मैंने वन लाख टेन थाउजेंड क्लेम किया, एटी डी के अंदर मैंने कुछ भी क्लेम नहीं किया है, एटी टी टी ए के अंदर मैंने इतना क्लेम किया है, और एटी टी टी ए की अगर बात करें so interest on saving bank account आपको दस हज़ार रुपये तक का बेनिफिट यहाँ मिलता है, डिडक्शन मिलती है, ठीक है। तो सिक्स फोर एट नाइन हमको यहाँ पर मिल जाएगा क्योंकि हमारा जो टोटल इंटरेस्ट है वो सिक्स फोर एट नाइन ही बन रहा है।
उसके अलावा कोई भी Deduction नहीं ली है हमने। हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर सिंपली कंफर्म कर देंगे। सो हमारी Deduction की डिटेल भी यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद टैक्स पेड यहाँ पर आपका आएगा। टैक्स पेड देखिए, तो टैक्स पेड में आपको टीडीएस की इन्फॉर्मेशन ज़रूर डालनी है। हो सकता है आपके केस में Form ट्वेंटी सिक्स ए से अपने आप यहाँ पर डिटेल आ रही हो, तो अपने आप आ रही है तो कुछ नहीं डालना, बस चेक कर लेना है कि वो Form 16 से करेक्टली आ रही है या नहीं आ रही है। लेकिन अगर अपने आप नहीं आ रही है तो आपको यहाँ पर डिटेल डालनी पड़ेगी। Detail of tax deducted at source on salary income. So ये हमारा Form 16 के अंदर से आपको यहाँ पर डिटेल मिल जाएगी। सो आपको शो डिटेल करना है, ऐड अनदर आपको यहाँ पर करना है, 10 डालना है डिडक्टर का। ये आपको Form 16 के ऊपर वाले पार्ट में मिलेगा, ये पार्ट बी है। पार्ट ए के अंदर आपको पेन 10 नंबर मिल जाएगा और उसका नेम मिल जाएगा। सो इसको हम 10 नंबर को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करेंगे एंड नेम ऑफ डिडक्टर को भी हम क्या करते हैं, कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद हमसे पूछ रहे हैं chargeable under the head salary. So आपको ये Form 16 के अंदर मिल जाएगा। देखिए फॉर्म मैं आपको दिखा देता हूँ। Income chargeable under the head salary six five five four four zero, ठीक है, तो ये डालना है six double five double four zero, six double five double four zero, perfect. Total TDS जितना डिडक्ट हुआ है वो आपको लास्ट में मिलेगा। ये देखिए, ये टोटल टीडीएस डालना है, total TDS under section number 192 ये रहा 28692 ये वाला, ठीक है, 28692, एंड then इसको आपको यहाँ पर सिंपली ऐड कर देना है। सो ये हमने ऐड कर दिया टीडीएस की डिटेल, ये हमने ऐड कर दिया। उसके बाद अदर देन सैलरी कोई टीडीएस है, ये आप के वो ट्वेंटी सिक्स ए से मिल जाएगा। ट्वेंटी सिक्स ए मैं बता दूंगा कैसे आपको चेक करना होता है। वैसे जनरली और कोई टीडीएस आपका नहीं कटता है, सो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। Detail of tax deducted at source Form 16 C, ये भी कुछ नहीं होता है। टीसीएस नहीं होगा आपके केस में। एडवांस टैक्स भी आपने जमा नहीं कराया होगा क्योंकि वो ऑब्वियसली टीडीएस आपने जमा करा दिया आपके एम्प्लॉयर ने। सो खाली यहाँ पर आपको डिटेल डालनी है, बाकी चीज़ें आप स्किप कर सकते हो। उसके बाद आपको कन्फर्म पे क्लिक करना है। सो देखिए हमारी चार डिटेल्स यहाँ पर फिल हो चुकी हैं। टोटल टैक्स लाइबिलिटी हमारी यहाँ पर ऑटोमेटिकली कंप्यूट हो गई है, बट घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये लाइबिलिटी पे नहीं करनी है, आपने ऑलरेडी पे की हुई है। आपके Form 16 में दिख रहा होगा 28,692 आपने पे किया हुआ है। इस पे इसको आपको कंफर्म करना है एक बार जा करके। तो टोटल टैक्स लाइबिलिटी पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पर आपको पूरी कैलकुलेशन दिख जाएगी। देखिए ये हमारी ग्रॉस टोटल इनकम है, टोटल डिडक्शंस ये हैं, टोटल इनकम हमारी ये आई, टैक्स उसके ऊपर इतना बना। टैक्स का ब्रेकअप आपको देखना है तो आप यहाँ से शो कैलकुलेशन पे क्लिक करके देख सकते हैं। रिबेट आएगी, रिबेट आपको नहीं मिलेगी, क्यों वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपकी जो ग्रॉस टोटल इनकम, ये वाली टोटल इनकम है, अगर ये लेस देन फाइव थाउ-, फाइव लाख है तभी आपको यहाँ पर रिबेट मिलती है 12,500 की। लेकिन हमारे केस में यहाँ पर 5 लाख से ज़्यादा है क्योंकि टोटल इनकम, इसलिए यहाँ पर कोई रिबेट नहीं मिली है, ठीक है।
So tax payable after rebate हमारा ये आ गया, इसके ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगता है four percent, total tax twenty two thousand four fifty two. लेकिन रुक जाओ, आपको ये पे नहीं करना है, ये आपका टोटल टैक्स बनता है आपकी इनकम पर। सो जो आपकी इनकम है इसके ऊपर ये टैक्स बनता है आपका टोटल सब कुछ ऐड ऑन करके। कैलकुलेशन देखनी है आप यहाँ से कैलकुलेशन चेक कर सकते हो टैक्स की भी, और सेस जो होता है सेस की कैलकुलेशन भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। टोटल 22,000 आपका टैक्स बन रहा है। आपको सिंपली नीचे जाकर क्या करना है, इंटरेस्ट वगैरह बनता है तो वो आपको यहाँ पर दिखा देगा, उसकी डिटेल आप यहाँ से चेक कर सकते हो। लेट फीस वगैरह की डिटेल आप यहाँ से चेक कर सकते हो। कुछ भी नहीं है हमारे केस में, खाली टैक्स था। तो उसके बाद आपको बस कंफर्म करना है, यहाँ पर आपको कोई डिटेल डालनी नहीं है, बस उसको कंफर्म करना है। सो सिंपली हम इसको कंफर्म कर देते हैं। सो अब हमने देखिए पूरा डन कर दिया है। So you are done, click proceed. हमने सारी डिटेल्स डाल दी हैं, यहाँ तक सारी डिटेल डाल दी है, आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड के बाद देखिए पता चलेगा, देखिए you are eligible for a refund of six two four zero. So हमको इतना रिफंड मिलेगा डिपार्टमेंट की तरफ से, हमारी ITR जब प्रोसेस होगी तो हमको सिक्स थाउजेंड टू फोर्टी का रिफंड हमारे बैंक अकाउंट में आएगा। ठीक है जी। सो, ये हमारे पास रिफंड आएगा। उसके बाद आपको नीचे डिटेल दिखाएगा कि आपने इतनी अपनी टोटल इनकम दिखाई है, टोटल Deduction ये, टैक्सेबल इनकम ये है। और यहाँ पर देखिए अब ध्यान से रिफंड आपका कैसे बना। टोटल टैक्स पे, ये टीडीएस आपने आपके एम्प्लॉयर ने जमा कराया है। सो टीडीएस हमारा 28,692 का जमा हो चुका है और टोटल टैक्स हमारा 22,000 का बना है। दोनों का जो डिफरेंस है, डिफरेंस कितना है 6240, ये हमारे पास क्या आएगा, रिफंड आएगा हमारे बैंक अकाउंट में। उसके बाद आपको प्रीव्यू रिटर्न दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। सो प्रीव्यू रिटर्न पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है, यहाँ पे अपनी डिटेल एंटर करनी है, यहाँ पर सेल्फ सेलेक्ट करना है, यहाँ पर सेल्फ सेलेक्ट करना है और नीचे इसके अंदर कुछ भी नहीं डालना है। जो टीआरपी वाली डिटेल दिख रही है आपको, यहाँ पे कुछ नहीं डालना है, आपको बस यहाँ पे अपना नेम डालना है, फादर्स नेम डालना है, यहाँ पे सेल्फ सेलेक्ट करना है, उसके बाद प्रोसीड टू प्रीव्यू पे क्लिक करना है। सो ये यहाँ पे आप क्लिक करोगे, सो ये हमारा प्रीव्यू हमारे पास आ गया। यहाँ पे आप सारी डिटेल जो आपने अभी फिल करी है आप देख सकते हो। देखो ये हमने इनकम डाली थी, पूरी डिटेल आपको डिटेल फॉर्म आपका यहाँ पर दिख जाएगा। यहाँ पर आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखनी है मैं आपको बता देता हूँ, आपका रिफंड जो बन रहा था, ये रिफंड को ज़रूर ध्यान से देख लीजिएगा। 6240, तो हमारा इतना ही रिफंड है, तो बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपके बैंक अकाउंट में आएगी, ये वाला जो आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर आएगी। एंड then नीचे जाकर के आप सारी डिटेल चेक कर सकते हो। एंड then उसके बाद में आपको प्रोसीड टू वैलिडेशन पे क्लिक करना है। नाउ वैलिडेशन हमारी सक्सेसफुल हो गई है, इसका मतलब जो डिटेल हमने फिल करी है कोई भी एरर हमारी नहीं आई है, सक्सेसफुली हमने अपनी सारी इन्फॉर्मेशन डाल दी है। 6240 का रिफंड हमारा बनता है, लेकिन रुको अभी कंप्लीट फाइलिंग नहीं हुई है, हमको सेकंड स्टेप की तरफ जाना है। देखो ये हमारा कंप्लीट हो गया, वैलिडेशन रिटर्न कंफर्म कर दिया हमने and return summary preview and submit कर दिया। अब हमको क्या करना है, वेरीफाई योर रिटर्न और उसके बाद वेरीफाई एंड सबमिट। तो ये दो प्रोसेस हमारे अभी पेंडिंग है। सो प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे हमको यहाँ पर क्लिक करना है। हमारे पास दो तीन ऑप्शंस होते हैं अपनी रिटर्न को वेरीफाई करने के।
एक तो हम कर सकते हैं अभी ई वेरीफाई नाउ जो कि रिकमेंडेड भी है। दूसरा है ई वेरीफाई लेटर। लेटर मतलब आप 120 डेज़ के अंदर कर सकते हो। अगर आप 120 डेज़ के अंदर वेरीफाई नहीं करते हो, बात को बहुत ध्यान से समझिएगा आप, आपको रिटर्न वेरीफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना आपकी रिटर्न प्रोसेस नहीं होगी। आपका रिफंड भले ही बनता है लेकिन वो रिफंड नहीं आएगा आपके अकाउंट में जब तक आप रिटर्न को वेरीफाई नहीं करोगे। सो प्रोसेसिंग के लिए रिटर्न वेरीफाई होना बहुत ही मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है, ठीक है जी। सो ई वेरीफाई लेटर मतलब आप बाद में वेरीफाई करना चाहते हो तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। और वेरीफाई बाय ITR इसको तो आप मत ही सेलेक्ट कीजिएगा। ये किसके लिए होता है, मान लीजिए आपको स्पीड पोस्ट भेजनी है बेंगलोर, एक सीपीसी जो बेंगलोर होते हैं वहाँ पर आपको अपनी ITR वी डाउनलोड करके साइन करके भेजनी होती है। सो ये तो बहुत ही लेंदी और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है, इसको मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता। ई वेरीफाई लेटर अगर आपको बाद में करना है तो आप बाद में कर सकते हो, या फिर आपको अभी करना है तो अभी कर सकते हो। किस तरीके से कर सकते हो, आप अपने आधार ओटीपी से कर सकते हो। आपके आधार के बेसिस पर आएगा, आपके आधार में जो मोबाइल नंबर होगा उसमें आपका ओटीपी आएगा, वहाँ से आप कर सकते हो। प्री वैलिडेटेड बैंक अकाउंट और प्री वैलिडेटेड डीमैट अकाउंट, इन तीनों ऑप्शन में से किसी में से भी आप कर सकते हो। जो सबसे बेस्ट होता है आधार ओटीपी से आप कर सकते हो। इसके बाद में आपकी रिटर्न जो है वो प्रोसेसिंग के अंदर जाती है, प्रोसेसिंग टाइम लेती है गवर्नमेंट। जब वो प्रोसेस हो जाती है तब आपका रिफंड जो है क्लेम, रिफंड आप क्लेम कर सकते हो। प्रोसेसिंग के बाद में आपका रिफंड जो है आपके पास मेल और मैसेज आएगी कि आपका इतना रिफंड बना है और एक हफ्ते के अंदर आपका रिफंड आ जाएगा। लेकिन एक हफ्ता कहाँ से, जब आपके पास ये मैसेज आया है ना रिफंड का, उसका एक हफ्ता। प्रोसेसिंग टाइम कितना है वो गवर्नमेंट वैसे नए पोर्टल पे बोल रही है कि प्रोसेसिंग टाइम काफ़ी कम हो गया है, बट अभी प्रैक्टिकली देखना पड़ेगा कितने दिन में प्रोसेस होती है। अभी तक मैं बताऊं, मैंने जितनी भी रिटर्न फाइल करी है मेरी प्रोसेस नहीं हुई है। ये मैं आपको अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। सो प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, जितना भी टाइम लगे, एक महीना दो महीना। उसके बाद आपके पास रिफंड की मेल आती है, मतलब कॉन्फर्मेशन आप बोल सकते हो कि आपका रिफंड डिपार्टमेंट ने एक्सेप्ट कर लिया है। तो वो जो कॉन्फर्मेशन जब आपके पास आ जाएगी, कॉन्फर्मेशन के वन वीक के अंदर आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। लेकिन वो कॉन्फर्मेशन कितने दिन में आती है, यानी प्रोसेसिंग में कितना टाइम लगता है, वो थोड़ा सा अभी समझना होगा इस नए पोर्टल में कितना टाइम लगता है। गवर्नमेंट बोल रही है जल्दी प्रोसेसिंग होगी, बट देखने वाली बात होगी, अभी तक तो किसी का नहीं आया, कितनी जल्दी होगा वो मैं आपको अपडेट धीरे धीरे देता रहूँगा अपने चैनल पर कि किस तरीके से प्रोसेसिंग काम कर रही है। सो, ये पूरा हमारा प्रोसेस होता है किस तरीके से आपको अपनी रिटर्न फाइल करनी होती है। अगर आप Army, Military या Security फोर्सेस के जवान हैं या नॉर्मल पुलिस ऑफिसर अगर आप हैं तो आपको गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, तब आपको किस तरीके से अपनी रिटर्न फाइल करनी होती है इनकम टैक्स की नए वाले पोर्टल पर for the assessment year 21-22। Hope so आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है। Thank you so much for joining today's session. Have a great time. हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।